हेलो माय डियर फ्रेंड्स, देखो यहाँ पे हम इस मैप के थ्रू से देखेंगे कि कौन सी लेक जो है वो किस स्टेट में या यूटी में लोकेट है। देन आगे जो MCQs है उनमें हम डिस्कस करेंगे कौन सी लेक ओलिगोट्रॉपिक है, किस लेक का जो बेसन है वो टेक्टोनिक एक्टिविटी से फॉर्म हुआ है, कौन सी लेक सबसे सबसे लॉन्गेस्ट है, कौन सी लेक मीटियोराइट के गिरने से बनी है। ये हम आगे MCQs में डिस्कस करेंगे। एंड ये साइंटिफिकली या साइकोलॉजिकली भी प्रूवन है कि जितना भी हम अपने माइंड को या ब्रेन को ग्राफ्स या इमेजेस के थ्रू से नॉलेज प्रोवाइड करेंगे तो उसको फॉर ए लॉन्ग टाइम तक याद रखता है। सो नो हमारी पहली जो यूटी है वो जे एंड के है। तो जे एंड के में जो LAKES है आपकी वो है वुलर लेक, उसके बाद होकरसर लेक, उसके बाद डल लेक, उसके बाद सुरिनसर और मानसर लेक जो जम्मू में है। लद्दाख में जो LAKES है वो आपकी तसो पेंगोंग लेक है, तसो मुरारी लेक है, तसोकर लेक है। एंड जो यहाँ पे जो आर वार लिखा हुआ है LAKES के यहाँ पे साइड में, इसका मतलब होता है रामसर साइट्स, मतलब ये जो रामसर साइट्स ये आपकी वेटलैंड से रिलेटेड है। अब हम पंजाब देंगे। पंजाब में आपकी हिरिका लेक है, कंजली लेक है और रूपार लेक है। अब हम नेक्स्ट देंगे हरियाणा। हरियाणा में आपकी बदखाल लेक है और ब्रह्मा सरोवर लेक है। अब हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश में आपकी है Pong dam lake, Chandratal lake, Maharana Pratap Sagar lake, उसके बाद रेणुका लेक। उत्तराखंड में आपकी है भीमताल लेक और नैनीताल लेक। अब राजस्थान, राजस्थान में आपकी है दीबर और जयसमंद लेक, नक्की लेक, उसके बाद पुष्कर लेक, सांबार लेक और कोलायत लेक, ये सारे हैं राजस्थान में। अब यूपी, यूपी में आपकी है बेला सागर लेक, गोविंद वल्लभ पंत लेक, सुर सरोवर लेक, उसके बाद सुर सरोवर लेक और इसका दूसरा नाम है कीथन लेक। अब नेक्स्ट है एमपी। एमपी में आपकी है भोजताल लेक और इंदिरा सागर लेक। अब नेक्स्ट है गुजरात। गुजरात में आपकी है हमीरसर लेक, कंकारिया लेक, नाल सरोवर लेक और थोर लेक। अब बिहार में देखेंगे, बिहार में आपकी है कुनवार ताल और खबरताल लेक। अब सिक्किम में देखते हैं, सिक्किम में आपकी है तसो लमो या चोलमो लेक और तसमगो या चंगू लेक। आसाम में देखते हैं, आसाम में आपकी हैफलोंग लेक, दीपोर बी लेक और आपकी चंदूबी लेक। इसके बाद मणिपुर में देखेंगे, मणिपुर में आपकी लोकतक लेक है, मिजोरम में आपकी थामदिल लेक है और त्रिपुरा में आपकी रुद्रसागर लेक। इसके बाद मेघालय में, मेघालय में आपकी बारापानी और उमियम लेक है। उसके बाद उड़ीसा में आपकी चिलिका लेक है।
इसके बाद महाराष्ट्र देखते हैं, महाराष्ट्र में आपके हैं शिवाजी सागर लेक, लोनार लेक और सलीम अली लेक। देखो सलीम अली लेक महाराष्ट्र में, सलीम अली बर्ड सेंचुरी जो है वो गोवा में है और सलीम अली नेशनल पार्क जो है वो जम्मू कश्मीर में श्रीनगर में, जो मस्क डियर के लिए फेमस है। इसके बाद कर्नाटका, कर्नाटका में आपकी अगारा लेक और उलसूर लेक है। इसके बाद केरला, केरला में आपकी अष्टामुडी लेक है, पेरियार लेक है, शस्तामकोटा लेक है, कुत्तानंद लेक है, विम्बानंद लेक। और जो विम्बानंद लेक है ये इंडिया का सबसे लॉन्गेस्ट एंड लार्जेस्ट लेक है। तमिलनाडु देखते हैं, तमिलनाडु में आपकी चिम्बा रंबम लेक और कालीवली लेक है। आंध्र प्रदेश देखते हैं, आंध्र प्रदेश में आपकी कुलीरू लेक और पुलिकट लेक है। एंड फाइनली तेलंगाना, तेलंगाना में आपकी हुसैन सागर लेक लोकेट है। Question first, what does eutrophication refers to? Basically eutrophication क्या होते हैं? यूट्रोफिकेशन मतलब होता है एजिंग होना, यानी एज बढ़ना, और फिर जब एज बढ़ती रहती है तो एक टाइम के बाद फिर डेथ हो जाते हैं। क्या एक लेक की भी डेथ हो सकती है? ऑब्वियसली। बेसिकली क्या होता है कि जब एक नया नया लेक होता है तो उसमें न्यूट्रिएंट कंटेंट्स बहुत ज़्यादा एक्सेस क्वान्टिटी में अवेलेबल होते हैं और वही फिर अट्रैक्ट करते हैं एल्गी को, प्लांट्स ग्रो करना स्टार्ट हो जाते हैं, छोटे छोटे एनिमल्स। फिर एक टाइम के बाद जब इनकी एल्गी की क्वान्टिटी बढ़ती है वहाँ पे, और तो फिर ये लेक जो है ये एकदम ख़त्म हो जाता है। एंड इस यूट्रोफिकेशन की प्रोसेस को एक्सेलरेट करने के लिए we humans are also responsible, because एक तो नेचुरल एजिंग तो हो ही रही है, बट हम ह्यूमन्स क्या करते हैं, हमें जब भी कोई गार्बेज होता है या कुछ भी होता है हम जाके सीधा पानी में फेंक देते हैं, उसकी वजह से केमिकल्स और ज़्यादा बढ़ते हैं उसमें और इस लेक की जल्दी जल्दी डेथ हो जाती है। That's why we humans should be very much responsible and concerned towards our environment, और ये वाली चीज़ें हमें अवॉइड करनी चाहिए। तो यूट्रोफिकेशन का जो सही आंसर वो ए पार्ट है, natural ageing of a lake by nutrient enrichment of its water. K S last year पूछा भी गया था ये question. Question second, which of the following lake is formed by meteor? Lunar lake, Wular lake, Dal lake, Kunwar Tal lake. Mister meteorite की हिट से कौन सी लेक बनी है? तो इसका जो सही आंसर है वो आपकी लूनार लेक है, जो आपकी मुंबई महाराष्ट्र में है, और इसी को हम क्रेटर लेक, लेक भी कहते हैं। आपकी वुलर लेक है, ये एशिया की सबसे लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है। एंड जो कुंवार ताल लेक है ये आपकी एशिया की सबसे largest fresh water oxbow lake है। अब ये ऑक्सबो लेक कैसे बनते हैं ये हम देखते हैं। अब जो ऑक्सबो लेक है ये बेसिकली मीटियोर से बनता है। मीटियोर क्या होता है? बेसिकली वो रिवर जो ऐसे कर्व में चलती है। अब रिवर ऐसे कर्व में क्यों चलेगी ये हम ज़रा देखते हैं। अब देखते हो, मानो एक रिवर है जो ऐसे फ्लो कर रही है, अब बीच में इसको कोई हॉट रॉक आ गई। अब हॉट रॉक जब आती है तो ये अपनी डायरेक्शन चेंज करेगी, तो ऐसे फ्लो करना स्टार्ट करेगी। फिर टाइम के साथ साथ ये जो रिवर है इसको पोर्शन को रोड करती रहेगी, करती रहेगी और फिर से ये स्ट्रेट चलना स्टार्ट करेगी। ये जो ये वाला बन गया, ये इसी को हम, ये इससे अलग हो जाएगा इस रिवर से, तो ये इस शेप की बनेगा और इसे हम ऑक्सबो की शेप में बनेगा और इसी को हम ऑक्सबो लेक कहते हैं।
Question third, which is the largest high altitude lake entirely in India? Tso Moriri lake, Tso Kar lake, Pangong Tso lake, Tso Lhamo lake. इसका जो सही आंसर है वो आपकी त्सो मोरारी लेक। और जो त्सो लमो लेक जो आपकी सिक्किम है, ये इंडिया की हाईएस्ट लेक है। Question four, which is the largest fresh water lake in north east India? Loktak lake, Tamdil lake, Rudrasagar lake, Umiam lake. इसका सही आंसर है लोकतक लेक जो आपकी मणिपुर में है। Question five, which lake is also known as Mahapadmasar? Wular lake, Dal lake, Pangong Tso lake, Sasthamkotta lake. तो इसका सही आंसर जो है वुलर लेक। वुलर लेक जो इसका बेसन जो है वो फॉर्म हुआ है टेक्टोनिक एक्टिविटी से और एशिया की सबसे लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है। डल लेक जो है इसे कहते हैं jewel in the crown of Kashmir. Pangong Tso lake जो है इसका टू बाई थर्ड जो पोर्शन है वो आपकी तिब्बत चाइना में है। और शस्तम शस्तमकोटा लेक जो है इसे कहते हैं क्वीन ऑफ लेक्स और ये आपकी केरला में लोकेट है। Question six, which of the following lakes is not a Ramsar site? Wular lake, Dal lake, Surinsar lake, Mansar lake. तो इसका सही आंसर है वो आपका डल लेक है, ये आपकी रामसर साइट नहीं है। Question seven, which lake is locate in Gujarat? Thol lake, Pulicat lake, Haflong lake, Ulsoor lake. देखो थोल लेक जो है ये आपकी गुजरात में लोकेट है। उसके बाद पुलिकट लेक जो है <clears throat> ये आपकी आंध्र प्रदेश में लोकेट है। हैफलॉन्ग लेक आसाम में और उलसूर उलसूर लेक जो है ये आपकी कर्नाटका में लोकेट है। Question eight, which is the longest and largest river in India? Vembanad river नहीं, sorry, lake in India. Vembanad lake, Chilika lake, Wular lake, Govind Ballabh Pant Sagar. तो इसका सही आंसर जो वेम्बानंद लेक जो आपकी केरला में है। चिलिका लेक जो है ये है लार्जेस्ट ब्रेकिश वाटर लेक जो उड़ीसा में है। वुलर लेक जो ये एशिया की लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है। और गोविंद वल्लभ पंत सागर जो है ये आपकी यूपी में है और ये लार्जेस्ट आर्टिफिशियल लेक है इंडिया की। Question nine, which of the following river does not have origin outside India? Indus, Sutlej, Ganga, Brahmaputra. तो इसका सही आंसर है गंगा। इसी गंगा का जो रिवर का जो ओरिजिन है वो आपकी गंगोत्री ग्लेशियर है उत्तराखंड में। बाकी सब जो रिवर्स है इंदस, सतलुज, ये तीन रिवर्स इनका ओरिजिन आउटसाइड इंडिया है। Thanks for watching, take your good care, good bye.